चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइटन जरूर दबाएं मैं यह कहना चाहता हूं एक गरीप प्रिवार व्यक्ति अगर यहां पर इस तरीके से इलाज करते हैं यह लोग यहां पर यह आये इलाज के लिए अगर बोड़ी लेने के लिए निया थे इन्होंने समय पे सही इलाज नी किया अगर अंदर की कोई ज्यादा ही मिस्टेक थीत इन्होंने परिजनों को की नहीं बताया है और 40-45 यूनिट ब्लीट कहां गया पहले यह प्रसासन हमें बताए अगर एक बोड़ी में कितना यूनिट ब्लैड होता है पहले यह बताया उसके बात चालीस से चैटाया है इतना मजबूत आर्थिक हिस्टिति से मजबूत नहीं हैं तो ये इतनी व्यवस्था कर सके उसके बावजूद भी इन्हों ने अगर ये कुछ किया है तो हमें कानूनी कारवाई करनी है और जब तक डैदबोडी हम नहीं हटाएंगे जब तक कानूनी परक्रिया पूरी नहीं होगी और हमारी समाज यहां पर मांग तो यह पहली कानूनी परक्रिया उसके बाद धरीप परिवार है आज हमारी समाज में इनको लड़किया का मिलेगी पचास साल की उमर में आप ही समझ लो तो इसलिए इनको परिवार चलाने के लिए भी आतिक मुहावजा जो भी उचीत हमारी समाज करेगी वो इनको दे